नमस्कार मित्रों, shiv ayurveda में आपका स्वागत है। गर्मियों के मौसम में अक्सर करके कुछ लोगों को nakseer की समस्या हो जाती है। nakseer नाक से जब खून आने लगता है अचानक ही, तो उसे nakseer की समस्या बोलते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको nakseer की समस्या जो है, nakseer की परेशानी है, नाक से जो खून बहता है, उसको तुरंत रोकने के लिए और स्थायी रूप से ठीक करने के लिए कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे बताऊंगा, कुछ आयुर्वेदिक उपचार बताऊंगा जो आप घर पर भी आराम से कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। nakseer की समस्या जो है गर्मी के मौसम में अक्सर उन लोगों को हो जाती है जो नंगे पांव घूमते रहते हैं। अक्सर बच्चे छोटे-छोटे जो होते हैं वो नंगे पांव घूमते रहते हैं या नंगे सिर घूमते रहते हैं। जो लोग अधिक मात्रा में चाय का सेवन करते हैं, इनका पित्त बढ़ जाता है, पेट में गर्मी रहती है, पेट में कब्जी रहती है और धूप में नंगे सिर घूमना, चाय अधिक पीना, कब्ज रहना इत्यादि गरम-गरम चीज़ों का सेवन करना, कच्चे आमों का सेवन कर, करना, इस तरीके से nakseer की जो समस्या होती है, तो जैसे ही nakseer की समस्या हो तो उस nakseer की समस्या को तुरंत रोकने के लिए एक ये पौधा है, ये आप देख सकते हैं, इसको ये पौधा हमारे यहाँ इसको बिस्खपरा बोलते हैं। ये पौधा बड़ा है, तो इस पौधे के छोटे-छोटे पौधे होते हैं, बिल्कुल कोमल और नाजुक पौधे। ये पौधे लेंगे और इन पौधों का रस निकाल लेंगे। इस रस को नाक में डालने से nakseer की समस्या दो से चार दिन में ही खत्म हो जाती है। जैसे nakseer अगर चल रही है, nakseer आ रही है, तो व्यक्ति को सीधा लिटा के और उसके सिर पर सरसों का तेल और पानी मिक्स करके डालना चाहिए, उससे भी nakseer तुरंत रुक जाती है। और हमेशा स्थायी रूप से nakseer की समस्या को रोकने के लिए जो मैं उपचार बता रहा हूँ वो बहुत ही कारगर और आजमाए हुए उपचार हैं। वो इस प्रकार हैं। ये देखिए, एक गुलाबी फिटकरी है। फिटकरी दो प्रकार की होती है, ये गुलाबी फिटकरी है और एक सफ़ेद फिटकरी और होती है। तो इस गुलाबी फिटकरी का फूला बना लेना है। फूला बनाकर शुद्ध कर लेते हैं फिटकरी को। वैसे फिटकरी का फूला बनाने का एक वीडियो पहले से ही मैंने चैनल पर बना रख बना रखा है, आप वहां से जाके देख सकते हैं कि किस तरीके से फिटकरी का फूला बनाया जाता है। तो उस फूला बनाने के बाद में एक चने के बना बराबर फिटकरी सुबह खाली पेट सादा पानी से लेनी है और शाम को भी एक चने के बराबर फिटकरी सादा पानी से लेनी है। इस प्रकार तीन से पाँच दिन या सात दिन तक रेगुलर अगर फिटकरी का सेवन किया जाता है तो nakseer की समस्या हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। इसके अलावा दूसरा नुस्खा जो मैं बता रहा हूँ, अगर आप लेना चाहें सर, प्योर सरसों का तेल आधा कप लेके उसको सुबह बिल्कुल खाली पेट जो है पीना है और वो पीने के एक घंटे बाद तक कुछ भी नहीं खाना है। तो शुद्ध सरसों का तेल आधा कप रोज नियमित रूप से तीन से पाँच दिन तक पीने से nakseer की समस्या हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। <clears throat> कभी कभी ऐसा होता है कि जब सरसों का शुद्ध तेल जब खाली पेट पीते हैं तो हो सकता है जुकाम हो जाए, एक बार उल्टी हो जाए या दस्त हो जाए, तो उस समय घबराने की आवश्यकता नहीं है, ये परेशानी अपने आप ही दूर हो जाती है। इसके अलावा तुरंत nakseer बंद करने के लिए धनिया का रस, धनिया की जो हरी पत्ती होती है उसका रस निकाल के उसमें कपूर मिलाकर वो भी नाक में दो से चार बूंद टपकाने से तो भी nakseer आना बंद हो जाती है। और वो थोड़ा यहाँ सिर पे भी लगा देना चाहिए क्योंकि रोगी को लिटा रखा होता है पहले से। इसके अलावा आंवला पाउडर और धागे वाली मिश्री समान मात्रा में लेकर सुबह और शाम आधा आधा चम्मच दूध से लगातार लेने से, लंबे समय तक लेने से पेट की गर्मी शांत हो जाती है और nakseer की समस्या खत्म हो जाती है। इसके अलावा एक उपचार और है, जैसे गुलकंद होता है, गुलकंद तो लगभग सभी लोग जानते होंगे। तो गुलकंद पंद्रह से बीस ग्राम गुलकंद गाय के दूध से रेगुलर सुबह और शाम लेने से nakseer की समस्या हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। तो इस तरीके से मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और लेटेस्ट वीडियो की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। इसके nakseer के दौरान खान पान में गर्म चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, नंगे पांव धूप में नहीं घूमना चाहिए और अधिक से अधिक हरी प्याज है, ककड़ी है, खीरा है, तरबूज है, इन चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिससे गर्मी शांत रहे और नाक में दो दो बूंद सरसों का तेल भी डालना चाहिए। और इसके साथ ही मैं वीडियो को समाप्त करता हूं और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.